मैंने सुबह के दैनिक रोजगार समाचार के वीडियो में 12,460 सिच्छक भरती से सम्बंदित एक महतकुन सुनवाई की इनफॉर्मेशन थी लेकिन मैंने इसमें 12,460 का नाम न लेकर उसकी अपडेट बता दी तो समझने वाले अभ्यार्थी समझ गया होंगे कि यहाँ पर मैंने का का लेकिन उसी वीडियो में बहुत सारे अभ्यार्थियों के ये तक कमेंट आ रहे हैं कि इसमें मैंने कोई सूचना नहीं दी इस वीडियो को देखने का अमन नहीं होता ऐसे बहुत सारे कमेंट आएं तो ये आपकी समझधारी के ऊपर निर्बत करता है कि आप उसको क्यों नहीं समझ पाए मैं इसमें क्या बदाया मैंने ठीक है इसलिए मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ कि आपको अलग से अब मैं इसमें समझा दू कि क्या इससे संबंदित जो जानकारी वो आई हुई है तो यहीं बताने के लिए और दूसरी बात आप सभी जो अभ्यारती हैं देखने के अगर बात करें तो वीडियो में कम से कम 2000-3000 लोग वीडियो को देखते हैं ने कि लाइक की बात करें तो 20-25 लाइक ही लोग करते हैं य चुरू होनी थी मैंने पिछले वीडियो के मादम से बताया था कि लाइबाद हाई कोट ने एक आदेश चारी किया है उसमें कहा है कि 8 मई से सामाने तोर पर सभी जिलाजल और हाई कोट खोद दिये जाएंगे लेकिन आज या कल साम को सूचना चारी के गई जिसका आज नहीं खोलने का अनरोद किया था हाई कोट बार के महा सचिव ने मुख नियादिस को एक पत्र लिखकर 8 मई से हाई कोट नहीं खोलने का अनरोद किया था यह पत्र भी मुझे मिला था लेकिन मैंने आप लोगों के साथ सेर नहीं किया अभी फिलाल मेरे पास वह पत्र नहीं लेकिन उपत्र में शाथ तोर पर यही कहा गया था बार इशुषिन के द्वारा कि आठ मई से समाने तौर पर लग кажд 9 हाई कोट को ना खोला जाए जिसके चलते मुखिनयादिस गोबिन मातुर को लिखे पत्र में कहा गया कि 8 मई से आई कोड़ खोलने के फैसले को भैंकर महामारी का और फैसले की आसांग का है इसके चलते जो यहाँ पर सच्चियों है इन्होंने क्या किया इसको आज से निरस्त कर दिया है याई कि 8 मई से अब सामान तोर पर यह जो कोड़ है नहीं खुलेंगे आप पर बताया गया है कि इलहाबाद उच्चनयाले के मुखिनयाय मूर्ति गोबिन मातुर ने इलहाबाद उच्चनयाले की लगनौ मेंच में 8 मई से कोड़ खोले के फैसले को इस्तागित किया है यह कोरोना के क्रकोप को देखते हुए किया है अब यह कोड कब से खुल सकती है इसमें अभी जो भी 8 मई से खुलेंगे उसमें कुछ गाइड लाइन होंगी ठीक है पहले सामान तोर पर था इसलिए संभावनाएं बढ़ गई थी कि 12400 जो केस की अवशक्ता शुनवाई है वो करवाई जा सकती है लेकिन अब इसमें ये बताया भी नहीं गया है कि अब जो सामान तोर पर हाई कोड है वो कब से खुलेंगे यानि अनिस्तित कालीन के लिए इसे स्थगित कर दिया गया है तो जो भी अगला आदेश आएगा कि सामान तोर पर हाई कोड कब खुलेंग वो हम आपको सबसे पहले इस वीडियो के माधम से अपडेट जरूर करें गए यही एक information थी जो कि मैंने पिछले वीडियो में भी आपको बताई थी